नमस्कार दोस्तों, Jaiwal point के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। देखिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जितने भी लोग दिव्यांगजन हैं और उनके पास यूडीआईडी कार्ड है दोस्तों, ठीक है। अगर आप लोगों ने यूडीआईडी कार्ड बनवा लिया है तो यूडीआईडी कार्ड से आप खुद से कैसे जान सकते हैं कि डॉक्टर ने आपको का जो सर्टिफिकेट है किस category का बनाया है, लोकोमोटर डिसेबिलिटी का है या फिर आपका विजुअली handicap वाला है या फिर आपका हेयरिंग handicap वाला है या फिर आपका मल्टीपल डिसेबिलिटी का बना हुआ है, और साथ ही साथ किस किस प्रॉब्लम का आपका बना हुआ है, वन लेग बोथ लेग या फिर और कोई प्रॉब्लम, कोई समस्या, ठीक है दोस्तों। तो उसको आप खुद से जान सकते हैं। देखिए, जब ऑफलाइन आपका सर्टिफिकेट बनता था उसमें डॉक्टरी भाषा में ऐसे लिखा हुआ था होता था, उसमें आप लोग समझ नहीं पाते थे प्रॉपर तरीके से कि एक्चुअली प्रॉब्लम क्या लिखी हुई है हमारे सर्टिफिकेट में, क्योंकि सर्टिफिकेट ही मान्य होता है और सर्टिफिकेट के हिसाब से ही आपको चलना होता है। उसी के हिसाब से आपको येस नो ऑप्शन करने होते हैं, उसी के हिसाब से फॉर्म भरना पड़ता है, तो सर्टिफिकेट आपका मान्य होगा। सबसे ज़रूरी बात होती है सर्टिफिकेट होना। बिना सर्टिफिकेट के आपके आपको कोई दिव्यांगजन विकलांगजन नहीं बोल सकता, ठीक है। तो यूडीआईडी कार्ड नहीं बनवाया है तो यूडीआईडी कार्ड बनवा लें, उसका प्रोसेस हमने काफ़ी सारी वीडियोज़ में बताया हुआ है चैनल पर। अगर नहीं भी पता और भी तो उसके लिए हम वीडियो बना देंगे, वो आप कमेंट कर दीजिएगा हमें कि यूडीआईडी कार्ड के लिए दोबारा से इन्फॉर्मेशन हमें दे दीजिएगा, दोबारा से वीडियो बना दीजिएगा, ठीक है दोस्तों। देखिए, उसके लिए आप खुद के मोबाइल से चेक कर सकते हैं, अपना ONLINE CERTIFICATE download कर सकते हैं, ठीक है। ONLINE CERTIFICATE ही आपका बता पाएगा कि आपको प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहले आपको गूगल में जाना है। गूगल में दोस्तों आपको सर्च करना है स्वावलंबन, ठीक है, स्वावलंबन, स्वावलंबन साइट आप सर्च करेंगे। जैसे ही आप नीचे आएंगे, ये देखिए यहाँ आ गया आपके सामने क्या, UDID card, UD ये यूनिक डिसेबिलिटी आईडी कार्ड, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से आप जैसे ही नीचे आओगे तो देखिए ये आपका download, यहाँ आपको मिलेगा download your e disability card and E U D I D card. तो यहाँ से आपको ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। देखिए यहाँ से आप अपना अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ से रिन्यूअल करना, यहाँ से आपको लोस्ट करना है, यहाँ पे ट्रैक आपको देखना कि बन करके कितने दिन में बन करके आएगा, अभी कहाँ पर हुआ है। जैसे आप अप्लाई करते हैं तो उसके बाद आपको ट्रैक करने का ऑप्शन मिलता है कि कितना टाइम और लग जाएगा। ये है आपका मेन जो है, यहाँ से download e disability card and E U D I D card, यहाँ से आपको download करना पड़ेगा। तो इस पर क्लिक करते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद आपसे देखिए आपका यहाँ U D I D card number मांगेगा, ठीक है दोस्तों। यहाँ आपका डेट ऑफ बर्थ और ये आपका कैप्चा मांगेगा कि आठ और पाँच तेरह के हैं, ठीक है। ये आपको ऐसे लिखना होगा। तो इसमें यहाँ पर हम आपको पहले U D I D card number, date of birth सब भर करके दिखाते हैं।
देखिए, जैसे ही आप लोग U D I D number भरेंगे उसके बाद यहाँ पर आएगा माई अकाउंट लिखा हुआ, पर्सनल आपकी प्रोफाइल आपकी, सिलेंडर कार्ड आपका, ट्रैक आपका, मेडिकल हॉस्पिटल से आपने जो सुविधा ली हो, ई डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपका, E U D I D card आपका, district welfare officer disability scheme. तो आपको अगर U D I D card download करना है दोस्तों तो आप यहाँ से कर सकते हैं E download E U D I D card. यहाँ से आपका U D I D card आप मान लीजिए कहीं पर घर पर खो जाए या फिर किसी भी तरीके से, तो आप साइबर कैफ़े वाले से निकलवा सकते हैं। और ये आपको U D I D card पहले क्या था, अगर आपको ऑफलाइन सर्टिफिकेट खो जाता था दोबारा में बढ़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी। अब क्या करना है, अब तो आपको ऑनलाइन है, ऑनलाइन आप कहीं से भी निकलवा सकते हैं E U D I D card को। यहाँ पर आपका download your e certificate, ये आपको सर्टिफिकेट है, ये मैं आपको download करके इसमें बताता हूँ आपको कैसे किस तरीके से ये इन्फॉर्मेशन आपको पढ़नी है अपनी। यहाँ पर देखिए ये तीन आपको नंबर मिलेंगे अपने आपके जो भी ई डिसेबिलिटी इस तरीके से download होगा उसमें ए बी सी ये तीन पॉइंट मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको लिखा होगा देखिए ये आपका कि किस category में है, आप लोकोमोटर डिसेबिलिटी में है, आप हेयरिंग handicap में है, विजुअल में है, यहाँ से आपको पता लग जाएगा। दूसरा यहाँ पर आपकी बीमारी का नाम पता चल जाएगा और तीसरा यहाँ आपका कितना प्रतिशत है और ये देखिए आपको क्या दिक्कत है, यहाँ पर लिखा होगा forty percent right leg left leg करके इस तरीके से आपके सर्टिफिकेट में यहाँ पर पूरी इन्फॉर्मेशन होगी। तो यहाँ से आप अपनी इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं जो भी आपकी सर्टिफिकेट में बनी हुई है उसका यहाँ से आप पता लगा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आपको तरीका पता चल चुका होगा कि किस तरीके से आप लोगों को ये सब इन्फॉर्मेशन जो है आपको पता चलेगी कि आपका जो प्रॉब्लम है वो क्या है और डॉक्टर ने क्या-क्या बनाई हुई है, क्या लिखा हुआ है आपके सर्टिफिकेट में। आप यहाँ से अच्छे तरीके से पढ़ सकते हो। और ये ONLINE CERTIFICATE यहीं अब आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में निकलता है, इसमें फ़ोटो वगैरह सब कुछ है आपकी। ठीक है दोस्तों, तो इस तरीके से आप लोग जो है जान सकते हैं। उससे पहले आपको U D I D card आपके पास ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि U D I D card number से ही ये सब चीज़ें खुलेंगी, उसी से आप लोगों को पता चल पाएगा कि आपका सर्टिफिकेट की किस चीज़ का बना है, कितना परसेंट बना हुआ है। तो U D I D card के लिए फिर मैं दोबारा आप लोगों को बोल रहा हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो U D I D card Jaiwal point search कर लेना, उससे पता चल जाएगा, या फिर दोबारा से कहोगे तो हम और आपको वीडियो बना करके दे देंगे। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।